नमस्कार मित्रों, आज मैं आपसे ऐसे ग्रह के बारे में वार्तालाप करने जा रहा हूँ जो आपके जीवन में मोक्ष और मुक्तिदायक का कारक है। जी हाँ, ज्योतिष में एक ही ग्रह है जो आपको मोक्ष और सैल्वेशन की तरफ ले जाते हैं और उनका नाम है केतु महाराज। केतु महाराज एक ऐसा शरीर है जिनका मस्तिष्क नहीं है, उनमें सोचने की शक्ति नहीं है, इसलिए जिस घर में बैठते हैं या जिस ग्रह के साथ बैठते हैं उस ग्रह को एम्पलीफाई कर देते हैं, क्योंकि शरीर है, मस्तिष्क तो है नहीं। मस्तिष्क क्यों नहीं है? क्योंकि जब भगवान विष्णु ने अपना सुदर्शन चक्र चलाया था तो एक ही राक्षस के दो भाग हो गए थे। जो सर कटा वो राहु हो गया और जो धड़ जमीन में गिरा उसे हम केतु कहते हैं। इसलिए केतु का कोई मस्तिष्क नहीं है, उनमें सोचने की शक्ति नहीं है और ये सिर्फ एग्जीक्यूशन कर सकते हैं बिना किसी विचार के। केतु आपको आध्यात्मिक जागृति देते हैं, जिसे हम स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी कहते हैं। अगर लग्न में केतु बैठ जाएं तो वह जातक को काफ़ी तगड़ा इंट्यूटिव पावर दे देते हैं, सिक्स सेंस, यानी कि जातक को अपने निकट भविष्य के बारे में उस वो जरा भांप जाता है कि उसके साथ क्या होने वाला है। पर केतु आपको एक माइंड में कंफ्यूजन भी देते हैं। केतु अनिश्चितता और असमंजस का भी कारक है। वे आपको दुविधा में भी डालते हैं कि मैं करूं या ना करूं, कोई जॉब ऑफर आया है उसको लूं या ना लूं, ये बिजनेस में करूं या ना करूं। तो ऐसी असमंजस की स्थिति, अनिश्चितता की स्थिति, दुविधा की स्थिति केतु आपके सामने लाके खड़ा करते हैं। केतु जो अकल्ट साइंसेज हैं जैसे ज्योतिष, वास्तुशास्त्र, न्यूमरोलॉजी, इनमें भी सिद्धि प्राप्ति का कारक हैं। अगर आपका केतु आपकी कुंडली में स्ट्रांग है, मजबूत है, तो आपको इसमें सिद्धि प्राप्त हो सकती है, खासकर अगर केतु अष्टम भाव में बैठे हों। केतु जातक को ईश्वर की भक्ति की तरफ ले जाते हैं। केतु अगर आपकी कुंडली के चौथे घर, यानी कि जो केंद्र भाव होता है, चौथा घर, और जिसको हम हृदय का भी स्थान बोलते हैं, माँ का स्थान बोलते हैं, मातृत्व का स्थान बोलते हैं, सुख का स्थान बोलते हैं, संपदा, वैभव और वाहनों का स्थान बोलते हैं, अगर वहाँ पे बैठ जाए तो केतु इस बात का प्रतीक है, अगर वहाँ बैठा हुआ है, कि पिछले जन्म में आपको, आपने अपने जीवन की सुख की पराकाष्ठा का दर्शन किया, सुख की कोई कमी नहीं थी आपके पिछले जीवन में, जो जीवन गुजर गया है आपका। माँ का आशीर्वाद था आपके ऊपर, वाहनों की कमी नहीं थी, वैभव, यश, कीर्ति परिपूर्ण तरीके से आपके घर में और आपके आसपास था। शायद यही कारण है कि आपको इतनी मात्रा में, इतनी ज़्यादा मात्रा में सुख का अनुभव हुआ कि आप इस जीवन में आपको उस चीज़ से विरक्ति हो गई है। उस सुख से, उस माँ के आशीर्वाद से, उन वाहनों के सुख से आपको विरक्ति हो जाएगी। चौथे घर में अगर केतु बैठ जाएँ तो ऐसे व्यक्ति को किसी भी सक्सेसफुल अचीवमेंट से ना तो ज़्यादा कोई खुशी होती है और अगर उनके साथ कुछ अनहोनी हो जाए तो भी उनको कोई ख़ास दुख नहीं होता है। यह हृदय का स्थान है। चौथे घर का केतु आपकी ओपन हार्ट सर्जरी भी कराता है, क्योंकि केतु जहाँ बैठते हैं वहाँ पे एक बार ब्रेक या कैंची ज़रूर लगवा देते हैं। केतु किसी व्यक्ति को वैराग्य या संन्यास की भी तरफ ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि केतु जो हैं वो मोक्ष के कारक हैं और जिस व्यक्ति को सत्य की तलाश है, जिस व्यक्ति को मोक्ष की तलाश है, उसमें केतु उसकी सहायता करते हैं। केतु भौतिक सुखों से जातक को वंचित कर देता है। क्यों वंचित कर देता है? क्योंकि जो एक शरीर दो भागों में बटा, राहु और केतु, तो राहु तो आपको मटेरियलिज्म, सुख, ऐश्वर्य, वैभव की तरफ ले जाएंगे और केतु आपको भक्ति यानी स्पिरिचुअलिज्म की तरफ ले जाएंगे। केतु आपको कभी भी मटेरियलिज्म की तरफ नहीं ले जाते हैं। तो ये बहुत मेजर डिफरेंस है राहु और केतु में। बैठते दोनों एक ही एक्सिस पे हैं, क्योंकि साउथ नोड में, साउथ वेस्ट नोड में एक ही एक्सिस में बैठते हैं वो। पर केतु कभी भी आपको मटेरियलिज्म की तरफ नहीं ले जाएंगे। ये आपके पूर्व जन्मों की जो गठरी है, उनका जो फल है, जो पूर्व जन्मों में आपने जो कर्म किए हैं उनका जो परिणाम है, वो आपको इस जन्म में देखने को मिलता है। ज्योतिष में केतु को सबसे वृद्ध ग्रह भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि वो मोक्ष का कारक है। अगर आप जीवन की जो कार्यशैली है या जो जिसको हम लाइफ का पिरामिड बोलते हैं, अगर आप देखें तो आपका जन्म होता है, आप शिशु होते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, बड़े होते हैं, स्कूल कॉलेज जाते हैं, उसके बाद आपका विवाह होता है, आपके पास सामाजिक जिम्मेदारी आ जाती है, उस सामाजिक जिम्मेदारी को आपको निभाना है और फिर आप अपने आप को समाज में अपना एक नाम पाने के लिए आप ऊंचाइयों का जो की तरफ जो अग्रसर होते हैं, धन कमाते हैं और फिर इतना धन कमा लेते हैं कि फिर आपको जीवन में एक समय ऐसा आता है कि आपको हर चीज़ों से विरक्ति होनी चाहिए, होने लगती है और आप चाहते हैं कि इन सब चीज़ों से दूर चले जाएं, थोड़े अकेले में चले जाएं, एकांत में चले जाएं और फिर आप ईश्वर की भक्ति में चले जाते हैं। तो इसलिए केतु को वृद्ध ग्रह भी कहा गया है सबसे। केतु इस सृष्टि का आदि से लेकर अंत तक का भी कारक है। और जैसा मैंने पहले भी कहा, केतु को वेदों में और ज्योतिष में ध्वजा यानी झंडे का भी प्रतीक माना गया है। तो अगर केतु किसी घर में बैठे हुए हैं तो इसका तात्पर्य यह है कि भाई उस घर को लेके जितने भी परिणाम थे पिछले जन्मों में आपने पराकाष्ठा में उसका, उसको आपने झेला है और उसका आनंद लिया है, और इसीलिए आपको इस जन्म में उस, उस पर्टिकुलर भाव से, उस पर्टिकुलर घर के से जुड़ी जितनी चीज़ें हैं उनसे आपको विरक्ति हो जाएगी। केतु कैंसर का भी कारक है। जातक को अक्सर ऐसी बीमारी हो जाती है जो पकड़ में नहीं आती है। आप पहले डॉक्टर के पास गए और उसने सारी आपकी रिपोर्ट्स निकलवाई, पर उसको समझ ही में नहीं आया कि इस बीमारी का मूल जड़, मूल मूल कारण क्या है। फिर आप दूसरे डॉक्टर के पास गए, फिर आप तीसरे डॉक्टर, तो बीमारी जल्दी पकड़ में नहीं आती है अगर आपका केतु कुंडली में निर्बल है या केतु की महादशा या अंतर्दशा आपकी चल रही है। तो ऐसा अक्सर मैंने देखा है कि ऐसा जातक जो है उसकी बीमारी जल्दी पकड़ में नहीं आती है। केतु और किन चीज़ों का कारक है? केतु जो आग बुझाते हैं, फायर फाइटर्स का कारक है। केतु लैंग्वेज को जो ट्रांसलेट करते हैं, जो ट्रांसलेटर्स होते हैं, उनका भी कारक है। टेक्निकल एजुकेशन का कारक है, इंजीनियरिंग का कारक है, अकल्ट साइंसेस का कारक है, ज्योतिष, वास्तुशास्त्र, न्यूमरोलॉजी, सिद्धि, तंत्र, तंत्र विद्या का भी कारक है। केतु किसी भी राशि में डेढ़ साल रहते हैं और जिस राशि में रहते हैं उन डेढ़ सालों में तो उसके जो परिणाम होते हैं उस राशि के स्वरूप देते हैं, या जिस घर के साथ बैठे हैं तो उस घर, उस, उस, उस ग्रह की जो व्यक्तित्व, उसका जो चरित्र है उसके हिसाब से उसका फल देते हैं। केतु मीन राशि को अपनी राशि मानते हैं। क्यों? क्योंकि मीन राशि समुद्र का जो नीचे वाला तट है, जो, जो नीचे वाली लेयर होती है पानी की, वो जहाँ बहुत ज़्यादा शांति है, जो एक शांति मोक्ष प्राप्त होने के बाद मिलती है। तो केतु मीन राशि को वो अपनी राशि मानते हैं। इनका जो प्रिस्क्राइब्ड जेम स्टोन है, जो अंगूठी है, वो लहसुनिया, जिसको हम कैट्स आई अंग्रेजी में बोलते हैं, वो होता है। अगर केतु शुभ ग्रह के प्रभाव में हो, जैसे बृहस्पति, तो बहुत ही अच्छा मानते हैं। <clears throat> और अगर केतु के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि भी पड़ जाए तो उसको भी हम बहुत अच्छा मानते हैं, क्योंकि बृहस्पति क्या है? बृहस्पति है आपका धर्म और धर्म की बातें, और केतु क्या है? मोक्ष। तो धर्म और मोक्ष तो अपने आप में ही विलीन है। जो आदमी धार्मिक होता है, जिसे संसार से फिर कुछ लेना देना नहीं होता है, जो धार्मिक बन जाता है, तो धीरे धीरे वो मोक्ष के रास्ते में चले जाता है। इसलिए केतु और बृहस्पति के कंजंक्शन को या उनकी युति को बहुत अच्छा और बहुत शुभ मानते हैं।
केतु जो मिथुन राशि में बैठते हैं तो नीच के हो जाते हैं, डेबिलिटेटेड हो जाते हैं, और केतु अगर धनु राशि में बैठे यानी सेजिटेरियस में तो वहाँ पे उच्च के हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि धनु राशि बृहस्पति की राशि है, तो बृहस्पति की राशि यानी धर्म, तो वहाँ तो उनको उच्च का होना ही है, वहाँ उनको एग्जॉल्टेड होना ही है। और <clears throat> क्योंकि केतु बृहस्पति की राशि में उच्च के होते हैं, इसलिए ऐसे सारे व्यवसाय जो बृहस्पति को वैदिक एस्ट्रोलॉजी में जो रिप्रेजेंट करते हैं, उन सारे व्यवसायों में जातक को काफ़ी अच्छे परिणाम मिलते हैं। जैसे कि टीचिंग हो गया, धर्म की बातें करना हो गया, धार्मिक ओपिनियन देना हो गया, कोचिंग हो गया, ट्रेनिंग हो गया, पढ़ाना हो गया, बच्चों को पढ़ाना हो गया, चाहे स्कूल हो, चाहे कॉलेज हो, चाहे यूनिवर्सिटी में हो, ज्योतिष विद्या हो गई, ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें सफलता प्राप्त करवाते हैं केतु। तो बृहस्पति से जितने भी जुड़े व्यवसाय हैं ये आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। और केतु आपको कभी-कभी इस बात का भी प्रतीक याद दिलाता है कि जो आपको जीवन में प्राप्त है वही पर्याप्त है। यानी कि आपने जीवन में अभी तक जो भी पाया है वो पर्याप्त है, उसमें खुश रहना सीखिए। मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, आज नया आईफोन लॉन्च हो गया, कल नई गाड़ी आ गई, उसके पीछे जो भागना है, उसकी जो एक रैट रेस है, उससे आपको निकलना होगा। तो केतु ऐसे तो सोलर सिस्टम का, ब्रह्मांड का बहुत छोटा प्लेनेट है और लोग समझते हैं कि इनका इम्पैक्ट बहुत कम होगा, पर ऐसा नहीं है। ये राजयोग भी बनाते हैं, बृहस्पति के साथ बैठ जाएं तो राजयोग भी बनाते हैं। पर ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी कि जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। यही केतु महाराज हमें शिक्षा देते हैं। अगर केतु आपकी कुंडली में कमज़ोर है तो इसके लक्षण आपको जो हैं आपके आप में दिखने लगेंगे। मैंने कई बार देखा है कि केतु अगर कुंडली के पांचवें भाव में बैठ जाए, जो बच्चों का भाव होता है, तो वहाँ पे या तो कोई भी आपको पुत्र की प्राप्ति नहीं होती है, या कोई भी बच्चा नहीं होता है, या बड़ी मुश्किल से एक बेटी की प्राप्ति होती है। तो समझ जाइए कि ऐसी स्थिति में केतु जो है कमज़ोर है। केतु आपके माँ के घर को दर्शाता है, यानी कि आपके नानी हाल को दर्शाता है, आपके नानी के घर, आपके मामा मामी उनको दर्शाता है। तो उनकी आर्थिक हालत कैसी है और ननिहाल का कैसा हाल है, ये भी केतु से पता चलता है। तीसरी बात, अगर केतु निर्बल है तो ऐसे भी हमें पता चलता है कि कोई व्यक्ति अगर बीमार है और डॉक्टर के पास गया और उसकी बीमारी पकड़ में नहीं आई, तो इसका मतलब है कि उसका केतु निर्बल है या उसका नीच का है, डेबिलिटेटेड है। अगर जातक को माइग्रेन या किडनी या नेल्स या लेग्स में भी प्रॉब्लम हो, पैरों में दिक्कत हो तो भी उसका केतु वीक है। अगर आपके जीवन में कोई अकस्मात परिवर्तन आ गया है, आपकी नौकरी छूट गई है, आपका व्यवसाय खराब हो गया है, आपकी बहुत बड़ी बीमारी हो गई है, आपका ट्रांसफ़र हो गया है, स्थान परिवर्तन हो गया है, खासकर केतु अड़तालीसवें साल में उस जातक के जीवन में बहुत बहुत बड़ा एक चेंज यानी कि परिवर्तन देता है, तो आप समझ जाइए कि केतु निर्बल है या डेबिलिटेटेड है या नीच का है या उसके अंश कम है। अगर आपके जो काम करने की करियर स्थान जो है, वर्क प्लेस जो है, वहाँ पे आपके छुपे हुए शत्रु हैं, वो आपको हानि पहुँचा रहे हैं, वो आपका प्रमोशन नहीं होने दे रहे हैं, या <clears throat> आपके बहुत ज़्यादा मेहनत पे पर भी आपको उस तरह के परिणाम नहीं मिल रहे हैं जो जो आपकी, जो आप अपेक्षा करते हैं, तो फिर आप समझ जाइए कि केतु आपका कमज़ोर है। अगर किसी जातक को बिना किसी गलती के दंड मिल जाता है, कोई गलती नहीं हो, आप किसी केस में फंस गए, तो भी ये एक निर्बल केतु का प्रतीक है। भीष्म पितामह के मृत्यु के समय उन्हें बाणों की शैया पर लिटा दिया गया था। उन्होंने अपना जीवन बहुत ही एक अपने चरित्र के दायरे में रखकर व्यतीत किया था। तो उन्होंने भगवान कृष्ण से अपने जीवन के कुछ आखिरी जो क्षण थे उनमें से उन्होंने प्रश्न किया भगवान कृष्ण कि मैंने ऐसा क्या किया था जो मुझे इतनी कष्टदायक मृत्यु मिल रही है भगवान। तो भगवान कृष्ण ने उन्होंने दो बातें कही कि एक तो ये कि जब आप इतने बड़े, इतने वृद्ध, इतने सज्जन आदमी हैं, पर जब द्रौपदी का चीरहरण हुआ था तो आपने जो चुप्पी साध ली थी, धृतराष्ट्र तो खैर आँखों से नेत्रहीन अंधे थे, आपके पास तो आँखें थीं, तो फिर आपने उस उस अनहोनी को क्यों नहीं रोका? इस बात का भीष्म पिता के पास कोई जवाब नहीं था। और भगवान कृष्ण ने यह भी बताया कि आपने पिछले जन्म में एक हिरण के ऊपर बाणों की वर्षा कर दी थी, उसे बड़ी मर्मता के साथ आपने उसका वध किया था, ये भी उसका जो है परिणाम है। तो चरित्र में रहने पर बिना उनकी किसी गलती के फिर भी उन्हें ऐसी कष्टदायक मृत्यु की प्राप्ति हुई थी, जबकि हम जानते हैं कि भीष्म पितामह को इच्छा मृत्यु का वरदान था, पर फिर भी बाणों की शैया पर लेटकर उन्होंने अपने प्राण त्यागे थे। तो अगर आपका केतु जो है निर्बल है, नीच का है, तो भी आपको बिना किसी गलती के एक जो बोलते हैं कि इनोसेंट पर्सन के ऊपर जो सज़ा मिल जाती है वो ये करवाता है।
जैसा मैंने बोला कि अड़तालीसवें साल में केतु अपना बड़ा स्ट्रांग फल देते हैं और जातक का स्थान परिवर्तन करवा सकते हैं, व्यवसाय छुड़वा सकते हैं, नौकरी छुड़वा सकते हैं, नौकरी से छुड़वा के बिजनेस में ला सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वीक केतु के एक इंडिकेशन है, आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। और अगर हम कहें कि भाई केतु निर्बल केतु की रेमेडीज़ क्या हैं, तो ऐसे तो मैं आपको बताऊं कि ज्योतिष में बहुत लोग रेमेडीज़ बताते हैं, पर फिर भी ग्रह तो अपना इफेक्ट दिखाते ही हैं। हाँ, कष्ट झेलने की जो शक्ति होती है वो आप में बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाती है, तो इसीलिए हम रेमेडीज़ का और उपाय बताते हैं आपको। तो पहले तो ये कि भाई किसी भी काले कुत्ते को आप रोटी खिलाइए, उसको खाना खिलाइए, तो उससे कुछ दोष तो ज़रूर कटेगा। दूसरा ये कि अगर आपके घर में या आंगन में या पौधे में अगर आप केले का पेड़ लगा सकते हैं, छोटा सा पौधा लगा सकते हैं, उसे खुद पानी दे सकते हैं, और हर शनिवार को संध्या के समय ओम केतुवाय नमः ये ग्यारह बार मंत्र बोल के अगर आप दीपक जला सकते हैं तो निश्चित रूप से आपको आपको जो केतु के जो इल इफ़ेक्ट्स हैं उससे आपको थोड़ी बहुत राहत ज़रूर मिलेगी। तो ये था मेरा छोटा सा विश्लेषण केतु महाराज के बारे में। मेरी बात याद रखिएगा, जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। अगर आप इसे अपना जीवन का सिद्धांत बनाते हैं तो निस्संदेह आपको भगवान जरूर खुश रखेगा। आज के लिए मैं आपसे आज्ञा लेता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और आज मेरी ग्रहों की श्रृंखला यहाँ समाप्त होती है। अब मैं अगले वीडियो में अपने नक्षत्रों के बारे में, सत्ताईस नक्षत्रों के बारे में आपसे वार्तालाप करूँगा। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। नमस्कार।